मित्रों आज की वीडियो में हम आपको कुछ ऐसी बाते बताने जा रहे हैं जो आपको या कोई और जो साइबर बुलिंग का शिकार हुआ हो तो ये चीजें आपको सेफ रखेंगी कुछ समय पहले आपने ये शब्द जरूर सुना होगा वाइज लोकर रूम ये कहने को तो महज एक इंस्टाग्राम गुरूप था लेकिन बर्चूल संसार में बने इस छोटे से गुरूप ने हमारे आज के समाज की सच्चाई बया कर दी दिल्ली बेश्ड इस गुरूप में वो सारी बाते हो रही थी जो लगबग हमारे आसपास डबी छिपी जुबान में होती रहती हैं बसंतर सिर्फ इतना सा था कि यहां जहर उगलने बाले ये काम बड़ी बेशर्मी और गर्ब के साथ कर रहे थे नावालिक लड़कियों का योई शोचन और रेब की बातें खुले आम हो रही थी खैर उनकी ये चैट बाइरल हो गई लड़कियों नहीं उनके स्क्रीन शॉट डाले जिसके बाद भी ये लड़के डरे नहीं बलकि उन लड़कियों को सबक सिखाने के लिए उनकी न्यूट तस्पीरे बाइरल करने की तयारी होने लगी वो भी स्रिफ इसलिए ताकि उनको सबक सिखाया जा सके बितरो ये कोई पहला बात के नहीं है जब हम महिलाओं को या जिनके साथ कुछ गलत हुआ है उनको ही सबक सिखाने और दोश देने पर आमदा हो जाते हैं बही औरत खुली तिजोरी होती है खुले में निकलेगी तो लुटी जाएगी एक समुदाए विशेश में तो उन्हें काले बोर में ही बंद करके रखा जाता है सर्दी हो या गर्मी हो उन्हें इससे कोई फरक नहीं पड़ता मितरो आज हमारे समाज में कई जगे लड़कियों को खुले में सास लेने की आजादी मिल चुकी है कई ऐसी परदा प्रथा जैसी प्रथाओं से आजादी मिल चुकी है किन्तु आज भी हमारे समाज में एक हिस्सा ऐसा भी है जो आज भी ओर्तों को घर में बंद किये हुए रखना चाता है सदियों से हम जहर की खेती अपने बच्चों के दिमाग में कर रहे हैं अब पसल सामने हैं कि मूँ चुरा कर खेत को दोश देने में लग गए हैं मित्रों इस घटना ने एक तरफ सड़ चुके समाज तो दूसरी तरफ सोसल प्लेटफॉर्म पर होने बाली साइबर बुलिंग का चेहरा भी बेनकाप किया है भारतिय सम्भिधान के मताबिक साइबर बुलिंग एक दंडनी अपराद है इसका मतलब यह है कि सोसल मीडिया पर या इमेल और SMS के जरिए किसी को परिशान करने का कोई भी आकरामक जान बुचकर किया गया काम कानून की नजर में दंडनी है हलाकि इसके बाब जूद यह सब धडले से जारी है मित्रों ऐसे में अगर आपके साथ भी इस तरह का कोई साइबर अपराद हो तो आप इन तरीकों को अपना करें घटिया लोगों से निपट सकते हैं पहला कदम यह होना चाहिए कि आप तुरण से शोसल मेडिया प्लेटफॉर्म पर ऐसे साइबर बुली को ब्लॉक और रिपोर्ट करें और अपने दोस्तों से भी अकाउंट को ब्लॉक करने के लिए कहें नमबर टू यदि आप अधिकारिक तौर पर अकाउंट की रिपोर्ट करने या इसकी प्रिक्रिया को लेकर कोई गाइडेंस चाहते हैं तो राश्तिये साइबर अपराहत के हेलप लाइन नमबर पर संपर्क करें हेलप लाइन नमबर 155-260 जो कि सुबह 9 से शाम 6 बजे तक एक्टिब रहता है आप ट्वीटर पर भी संपर्क कर सकते हैं एड़रेट साइबर दोस्त पर टेक करके नमबर 4 मित्रो अपने दोस्तों और परिबार को घटना के बारे में सूचित करें और उनसे टेच में रहें साइबर बुलिंग बहुत परिशानी बाली होती है आपको ऐसा लग सकता है कि आपके माता पिता आपको नहीं समझेंगे और सोसल मीडिया पर एक्टिब रहने के लिए आपको ही दोशी ठहरा देंगे लेकिन मित्रो ऐसा नहीं है आप अगर उन्हें मौका देंगे तब ही तो वो कुछ कर पाएंगे उन्हें इस्टिती की गंभीरता का जादा अंदाजा होगा इसलिए अपने सिर्ज से बोज उतारिए और अपने दोस्तों और परिवार से बात कीजिए नमबर फाइब जब आप साइबर बुलिंग की ऑफिशियल शिकायत करने जाते हैं नमबर सिक्थ मित्रो इस चीज से उभरने के लिए प्रोफेशनल हेल्प लेने में कोई बुराई नहीं है आप किन चीजों से गुजर रहे हैं तो प्रोफेशनल हेल्प लेने में कोई बुराई नहीं है यह आप के लिए अच्छा ही रहेगा नमबर सैबिन अपनी भावनाओं को दबा कर मत रखिए खुल के बात कीजिए मित्रो याद रखिए साइबर बुलिंग एक अपराधिक काम है अगर आपने इसे फेस किया है तो यह सोच का चुप मत रहिए कि लोग आपको ही दोशी ठहराएंगे अपने अनुभवों के बारे में खुल कर बात कीजिए उन लोगों की मदद कीजिए जो उसका शिकार हुए हैं तो कि आप अकेले नहीं हैं नमबर एट कुछ हार गए और कुछ उस पार गए मैं तरो आशा करता हूँ यह वीडियो शायद आपके और आपके दोस्तों के कुछ काम आए तो इसे शेयर जरूर कीजिएगा और वीडियो को लाइक, कमेंट और चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कीजिएगा और आप सब के सहयोग की जरूरत है अपने इस चैनल को तो एक बार आपने इस चैनल की बाकी वीडियो को भी जरूर देखना है मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ जय हिंद